हेलो एवरीवन, मेरे चैनल एजुकेशन विद विज्ञान सभी का स्वागत है। दोस्तों आज है दो मार्च और आज की इस वीडियो में हम देखेंगे झारखंड के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स, साथ ही नेशनल एंड इंटरनेशनल का भी करंट अफेयर्स देखेंगे। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले बता दें कि अगर आप मेरे चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो ये रहा आज का फर्स्ट क्वेश्चन। हाल ही में बेस्ट परफॉर्मेंस 2019-20 से किसे सम्मानित किया गया है? यानी हाल ही में बेस्ट परफॉर्मेंस 2019-20 से जो है किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा option number B, option number B is right, यानी कि प्रेम शंकर मिश्रा, ठीक है ना। यानी कि इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए यहाँ डिटेल्स में देख लेते हैं। Lions Club of Ranchi Greater के चेयरपर्सन मेंबरशिप प्रेमशंकर मिश्रा को बेस्ट परफॉर्मेंस 2019-20 का खिताब मिला है। यानी रांची क्लब जो है, रांची में जो Lions Club of Ranchi Greater का जो चेयरपर्सन है वह कौन? प्रेमशंकर मिश्रा। उन्हें जो है कि बेस्ट परफॉर्मेंस 2019-20 का खिताब मिला है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। झारखंड के किस मंत्री ने भुवनेश्वर के पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की चौबीसवीं बैठक में भाग लिया? ठीक है, यानी कि झारखंड के किस मंत्री ने भुवनेश्वर के पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की चौबीसवीं बैठक में भाग लिया? तो इसका जो राइट आंसर होगा option number B, option number B is right, Rameshwar Oraon, ठीक है ना, रामेश्वर उरांव। और यहाँ बता दूं हेमंत सोरेन जो है कि हमारे राज्य के ग्यारहवें नंबर के मुख्यमंत्री बने हैं। और ये हाजी हुसैन अंसारी ये जो हैं अल्पसंख्यक अल्पसंख्यक मंत्री बनाए गए हैं। और बन्ना गुप्ता ये जो हैं कि स्वास्थ्य मंत्री बनाए गए हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। झारखंड स्टेट बार काउंसिल के नए अध्यक्ष किन्हें नियुक्त किया गया है? झारखंड स्टेट बार काउंसिल के नए अध्यक्ष किन्हें नियुक्त किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि राजेंद्र कृष्णा, ठीक है। कौन? तो राजेंद्र कृष्णा। और इसके जो प्रतिद्वंदी थे वह नीलेश कुमार थे, यानी कि नीलेश कुमार का कुमार को हराकर राजेंद्र कृष्णा जो हैं कि स्टेट बार काउंसिल के नए अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं। चलिए यहाँ पे देखिए, झारखंड स्टेट बार काउंसिल के चेयरमैन पद के चुनाव में हाई कोर्ट के अधिवक्ता राजेंद्र कृष्णा को निर्वाचित घोषित किया गया। उन्होंने अपने निकटतम प्रतिद्वंदी अधिवक्ता नीलेश कुमार को पराजित किया। ठीक है, इसका जो राइट आंसर होगा option number A Rajendra Krishna. ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। झारखंड केंद्रीय विश्वविद्यालय के प्रथम दीक्षांत समारोह के अवसर पर मुख्य अतिथि कौन थे? यानी कि झारखंड केंद्रीय विश्वविद्यालय सी यू जे में है कि प्रथम दीक्षांत समारोह मनाया गया, तो उस समय जो प्रथम दीक्षा दीक्षांत समारोह जो हुआ उसमें मुख्य अतिथि कौन थे? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि रामनाथ कोविंद। भारतीय राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जो हैं कि दीक्षांत समारोह में मुख्य अतिथि थे। ठीक है, चलिए यहाँ पे डिटेल्स में देख लेते हैं। भारत के राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद को झारखंड केंद्रीय विश्वविद्यालय के प्रथम दीक्षांत समारोह के अवसर पर मुख्य अतिथि थे। यानी कि भारत के राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद झारखंड केंद्रीय विश्वविद्यालय के प्रथम दीक्षांत समारोह के अवसर पर मुख्य अतिथि थे। इस समारोह में छियानवे छात्रों को गोल्ड मेडल दिया गया। यानी जो दीक्षांत समारोह हुआ उसमें छियानवे छात्रों को जो है कि गोल्ड मेडल दिया गया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राज्य सरकार ने केंद्र सरकार से मनरेगा मजदूरों के लिए कितने रुपये की मजदूरी की मांग की है? यानी कि राज्य सरकार ने जो है कि मनरेगा मजदूरों के लिए कितने रुपये की मजदूरी की मांग की है? तो इसका जो राइट आंसर होगा option number C, option number C is right. ठीक है, यानी कि दो सौ चौहत्तर। और अभी जो है कि एक सौ इकहत्तर रुपया मिलते हैं, लेकिन जो राज्य सरकार जो है कि इसे दो सौ चौहत्तर रुपया करने की मांग की है। Option number C is right. चलिए नेक्स्ट देखते हैं। दो दिवसीय ऐतिहासिक रजरप्पा महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया? यानी कि दो दिवसीय जो आदि रजरप्पा महोत्सव हुआ यह जो है कहाँ पर किया गया? तो इसका जो आयोजन है वह रजरप्पा में किया गया। सो इसका राइट आंसर होगा option number B, option number B is right. चलिए इसके बारे में डिटेल्स में देखते हैं। दो दिवसीय ऐतिहासिक रजरप्पा महोत्सव का आयोजन सीसीएल स्टेडियम रजरप्पा में 29 फरवरी और 1 मार्च को किया गया। ठीक है, यानी 29 फरवरी और 1 मार्च को जो है कि सीसीएल स्टेडियम रजरप्पा में इसका आयोजन किया गया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
यह है, हाल ही में मलेशिया के नए प्रधानमंत्री किन्हें बनाया गया है? तो बता दें आप लोगों को कि हाल ही में जो मलेशिया के प्रधानमंत्री जो हैं कि मोहिउद्दीन यासीन को बनाया गया है। मोहिउद्दीन आसिन यासीन को मलेशिया के नए प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है। और इससे पूर्व जो थे वह महातिर मोहम्मद थे। कौन? महातिर मोहम्मद। और अभी कौन है? तो मोहिउद्दीन यासीन, यानी इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। और मलेशिया की जो राजधानी है वह कुआलालंपुर, ठीक है। और यहाँ की जो मुद्रा होती है वह कौन सी है? तो रिंगिट, यहाँ की मुद्रा है रिंगिट। और यहाँ पे जो मोहिउद्दीन यासीन देख रहे हैं यह पूर्व गृह मंत्री भी रह चुके हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट है कि भारत के किस देश के साथ संयुक्त वायुसेना अभ्यास इंद्रधनुष आरंभ किया है? यानी भारत ने किस देश के साथ संयुक्त वायुसेना अभ्यास इंद्रधनुष आरंभ किया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा option number B, option number B is right, यानी कि ब्रिटेन। ब्रिटेन के साथ जो है भारत संयुक्त वायुसेना अभ्यास इंद्रधनुष, कौन सा? इंद्रधनुष जो है कि आरंभ किया है। कौन से देश के साथ? तो ब्रिटेन। और यहाँ पर बता दूं ब्रिटेन की जो राजधानी है वह लंदन होती है। और यहाँ के जो अभी प्रधानमंत्री यानी कि वर्तमान में जो प्रधानमंत्री हैं वह बोरिस, बोरिस जॉनसन। कौन है? तो बोरिस जॉनसन। और यहाँ की जो मुद्रा है वह पाउंड स्टर्लिंग है, ठीक है। यानी कि लंदन की जो मुद्रा है, करेंसी है, वह पाउंड स्टर्लिंग है, ठीक है। तो चलिए यही था आज। नेक्स्ट देखते हैं अब, यह है आज का हमारा आंसर ऑफ द डे. तो special female VRS scheme के तहत करीब कितने महिलाओं को लाभ मिला? तो जो special female VRS scheme है उसके तहत जो है कि लगभग 16,000 महिलाओं को लाभ मिला। Option number C is right. और इसका आंसर जो है कि बहुत से लोगों ने कमेंट बॉक्स में सही किया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो ये हमारा आज का क्वेश्चन ऑफ द डे, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन ऑफ द डे है ये इसका आंसर जो है आप हमारे कमेंट बॉक्स में जाकर कीजिएगा। जैसे उत्कल रक्तवीर सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है?
यानी उत्कल रक्तवीर सम्मान जो है उससे जो है कि किसे सम्मानित किया गया है। ऑप्शन आपके स्क्रीन पे है दोस्तों, तो जो भी इसका राइट आंसर होगा आप कमेंट बॉक्स में सही सही कीजिएगा, ठीक है। चलिए ये था आज का क्वेश्चन ऑफ द डे। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा और अगर आप मेरे YouTube channel education with BK को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर किसी भी तरह का कोई डाउट हो तो आप हमारे दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पर कमेंट कर सकते हैं या कोई सजेशन हो तो आप इस पे मैसेज कर सकते हैं या कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो यही था आज का हमारा सेशन। Thanks for watching.